बेटा अभी तक तुम सोय नहीं पापा मुझे आप आज कहानी सुनाने वाले थे ना हाँ हाँ कहो कौन सी कहानी सुनाओ तुम्हें पापा कोई भूत वाली कहानी सुनाई है ना क्या भूत वाली कहानी क्या तुम्हें डर नहीं लगता पापा इसमें डरना क्या है भूत असलियत में होते ही नहीं अच्छा तो ठीक है आज मैं तुम्हें एक भूत की कहानी सुनाता हूँ बोना भूत की कहानी बहुत समय पहले की बात है शिखरपुर गाउं जो की एक मात्र ऐसा गाउं था जो की चंगल और पहाडों से खिरा हुआ था उस समय बारिश का मौसम था बारिश की वजह से सारे गाउं के लुग अपने अपने घरों में थे पर उस समय एक घर में काफी हलचल थी वह हलचल किसी और की नहीं बलकि गाउं के मुखिया के घर में हो रही थी मुखिया जी चाता पकड़े अपने घर के बाहर खड़े थे और मुखिया जी के घर के अंदर गाउं की कुछ महिलाएं थी मुखिया जी थोड़े घबराय और थोड़े खुश भी थे क्योंकि बात खुशी की ही थी मुखिया जी की पतनी आज अपने बच्चे को जन्म देने वाली थी कुछ ही समय बाद मुखिया जी के कानों में बच्चे की रोने की आवाज गुज पड़ी मुख्या जी घर के अंदर जाकर अपने बच्चे को देखने के लिए आतूर थे थोड़े ही समय में घर का दरवजा खुला और एक भूड़ी अम्मा घर के बाहर आई अम्मा, अम्मा क्या है? लड़का या लड़की? शैतान हुआ है शैतान, तेरी पत्नी में शैतान को जनम दिया है हुआ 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 ह तो मिरीम क्लीम चा मुंडाय विच्चे स्वाह हर हर महादेव हर हर महादेव धर्ती पर फिर एक पार एक शैतान ने जनम ले लिया मुखिया जी जो भी हुआ बहुत बुरा हुआ अब आप क्या फैसला लेंगे फैसला फैसला क्या है शैतान जैसा दिखता है ले जाकर गाड़ दूँगा जंगल में और क्या सही फैसला लिये हो मुखिया जी पापा फिर क्या हुआ उस दिन दोपहर में ही गाउ के कुछ लोग मुखिया जी के साथ मिलकर उस बच्चे को जंगल में गाड़ दिये तो क्या वो बच्चा मर गया? शैतान था वो शैतान ऐसे कैसे मरता जमीन चीर कर बाहर निकल आया वो उस शैतान ने कई महिनों तक जंगल के जानवरों को खाने लगा उस शैतान की हाइट काफी कम थी अब वह शैतान गाउ के सीमा रेखा तक पहुँचने लगा कई पालतू पशुओं को अपना आहार बनाया जिससे की गाउवालों में काफी डर का महुल बन चुका था मुखिया जी वो जो कोई भी है हम उसे चोड़ेंगे नहीं हमारे कई पश्वों को मार दिया है उसने हाँ हम उसे चोड़ेंगे नहीं मुझे तो लगता है कि किसी आदम खोर बाग का काम है सही कहा बिलकुल सही कहा आपने मुखिया जी बाग ही होगा डरो नहीं हम वन विभाग से बात करते हैं मुखिया जी ने वन विभाग में इस बारे में बात किये और कुछ लोग गन लेकर जंगल में खूमने लगे इस बात की भनक उस भूत को लग गई वन विभाग वाले जंगल में अब भी उस चीज की तलाश कर रहे थे राद भी हो चुकी थी अब अब अपना खेल शुरू कर चुका था हर कि रुकी है कर दो कर दो एक एक कर उसने सारे वन विभाग के आफिसर को मार दिया गाओं में डर का महोल था लोग अब भी अपने घर से निकलने से डर रहे थे पापा बोना भूत? मैं समझा नहीं चिन्टू बेटा यह वही शैतान है पर इसकी हाइट कम थी इसलिए लोग इसे बोना भूत के नाम से जानते थे परन्तू भूत को खुद में एक नया चमतकार दिखा और चमतकार यह था की रूप बदलने का चमतकार फिर क्या हुआ पापा? एक दिन विक्रम नाम का एक आदमी शहर से अपने गाउं लोट रहा था विक्रम जंगल लगभग पार ही कर चुका था की चाचा ओ चाचा हाँ इस जंगल में कोन आवाज लगा रहा है? चाचा आप कहा जा रहे हैं? मैं? मैं अपने गाउं जा रहा हूँ शिखरपूर तुम कौन हो और अकेले यहां जंगल में क्या कर रहे हो? चाचा मुझे बहुत भूख लगिये काफी दिनों से मैं जंगल में घूम रहा हूँ मैं अकेला हूँ ठीक है तुम मेरे साथ चलो यहां पास ही में मेरा गाउं है तुमें पेड भर कर खाना खिलाऊंगा ठीक है चाचा विक्रम उस बच्चे को अपने साथ अपने घर लेकर आ गया विक्रम की पत्नी ने उस बच्चे को खाना खिलाया और विक्रम को गाउं के जंगल में हो रहे घटनाओं के बारे में बताया वह बच्चा उन दोनों की बात को ध्यान से सुन रहा था सुनिये आपको पता है मुख्या जी के पत्नी ने एक शैतानी बच्चे को जनम दिया है क्या शैतानी बच्चा हाँ शैतानी बच्चा दूसरी दिन ही मुख्या जी ने जंगल में उस बच्चे को गार दिया यह तो काफी डरावनी घटना है, चलो काफी रात हो चुकी है, हम लोग सो जाते हैं, कल सुबह में मुख्या जी से मिलता हूँ जाकर सुबह विक्रम मुख्या जी से मिलने के लिए चले जाता है, पर मुख्या जी के घर के बाहर काफी भीड लगी होती है, वह थोड़ा आगे जाता है, तो वह काफी डर जाता है विक्रम देखता है कि मुखिया जी के घर के बाहर पेड़ पर मुखिया और उसकी पत्नी फासी पर लटक रहे थे मुखिया जी और उनकी पत्नी को फासी पर लटकता देख विक्रम ने गाउ के एक युवक से पूछा अरे अनिल ये सब क्या है कैसे हो गया पता नहीं कल तक तो मुख्या जी ठीक ही थे पर अचानक से ऐसे हो गया हम सभी हैरान है विक्रम तुरंद घर आकर इस बात की जानकारी अपनी पत्नी को दी क्या कह रहे हैं आप मुख्या जर उनकी पत्नी ने फांसी लगा ली हाँ पर गाओ में किसी को भी पता नहीं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया सुनिए आपने इस बच्चे को जहां से भी लाया है इसे छोड़ के आईए हाँ मैं इसके माता-पिता की तलाश करता हूं और इसे छोड़ कर आता हूं वक्त बीटता चला गया विक्रम खेतों में काम करता और समय मिलने पर जंगल में मिले उस बच्चे के माता-पिता की तलाश भी करता सुन तू बहुत दिन से इस घर में पड़ा है मुप्त की रोटिया तोड़ रहा है घर का कुछ काम भी कर जिया कर पर पर चाची मुझे तो कोई काम है नहीं आता जा जा कर घर के बर्दन धोके ला अरे अरे बेटा ये क्या तुम तुम बर्तन क्यों धो रहे हो चाची ने कहा है चलो चलो अंदर घर के अंदर चलो सुनो तुम ये क्या कर रही हो एक छोटे बच्चे से बर्तन साफ करवा रही हो ये गलत है देखो जी बहुत हो गया इस बच्चे को तुरंट छोड़ कर आओ मैं इसके माता पिता की तलाश कर रहा हूँ इसके माता पिता मिलते ही इसे छोड़ दूँगा विक्रम जब खेत में काम करने चले जाता तो विक्रम की पतनी उस बच्चे से घर का सारा काम करवाती थी चल अब जब खर के बहर में भी जघडू लगाना है मैं ठग गया हूँ चाची बाद में जघडू लगाऊंगा क्या ठग गया है रुक आभी तुझे बताती हूँ रुगजा रुगजा वह ही रुगजा दे तो मुझ तोड़ दूगा च्या तेरी इतनी हिम्मत मैं घर का नोकर हूँ क्या अब तक तेरे पती के वज़े से शान था मैं कौन हो तुम मैं वही हूँ मैं वही हूँ जिसे तुम गाउवालों ने एक नाम दिया है बोना बोना भूत नहीं नहीं छोड़ दो मुझे जाने दो यह यह तुमने क्या कर दिया तुम कौन हो अरे घबरा क्यों रहे हो चाचा मैं वही बच्चा हूँ जिसे आपने जंगल से घर लेकर आये थे बस रूप बदल कर आया था मैं वैसे लोग मुझे बोना भूत के नाम से जानते हैं तुमने तुमने मेरी पत्नी को क्यों मार दिया अब क्या बताऊं चाचा तुमारी पत्नी ने मुझे बहुत परिशान कर दिया था हर बार कहती थी ए बच्चे चल पड़तान दो ए बच्चे चल कपड़े दो चल जाड़ो लगा ए बच्चे कोते ने आंगन में टटी कर रखी है जाकर फैक दे क्या भूत का कोई इज़त नहीं है चाचा तुम डरो नहीं चाचा तुम मुझे अच्छे लगे तुम एक अच्छे इंसान हो तुमारी वज़े से ही मुझे पता चला कि इस गाओ के मुख्या और उनकी पत्नी ही मेरे माता पिता थे जिनोंने मुझे बच्पन में ही जमिन में गाड़ दिया था तो तो इसका मतलब मुख्या और उसकी पत्नी को भी तुमने ही मारा था हाँ हाँ चाचा उसी रात को मैं मुख्या के घर गया और दोनों के गले में रस्ती डाल कर फांसी दे दी देखो चाचा तुम्हें मैं बहुत सारा धन दे रहा हूँ देखो देखो अरे बापरे इतना सारा सोना आ चाचा जाओ अपनी जिन्देगी अब राजा बन कर बिताओ मैं तो चला बोना भूत विक्रम को बहुत सारा धन दे कर वहां से चला जाता है पापा पर बोना भूत में विक्रम को क्यों नहीं मारा बोना भूत की एक विशेष्टा है यदि उसे कोई इंसान पसंद आ जाता है तो वह उसे बहुत ही धनवान बना देता है बोना भूत रूप बदल बदल कर नए नए गाउं जाने लगा वह बहुत से लोगों को मारने लगा था लोगों की छोटी से छोटी गलती होने पर भी वह लोगों को मार देता अब बहुत हो चुका उस छोटे से भूत ने चारों तरप आतंक मचा रखा है मनुष्य पशू सभी को मार रहा है वह दुष्ट उसका अंत करना ही होगा हरहर महादेव हरहर महादेव अच्छानक से मौसम बदल रहा है लगता है आज कुछ होने वाला है आज तेरा अंत होने वाला है दुष्ट इसलिए मौसम बदल गया है ओ, मेरी मृत्यू, कौन मारेगा मुझे मुझे तो बजपन में भी जमीन में गाड दिया था परन्तु अभी भी तो जिंदा हूँ मैं, जमतकार है ना तुमने बहुत से लोगों को मारा है हाँ, तो बहुत से लोगों को भी तो धनवान बनाया हूँ मैं आप लोग मुझे मारने आये हो, या मुझे से धन मांगने धन की कोई इच्छा नहीं मुझे, परन्तु आज मृत्य होगी तेरी इतना तय है बाबा, आप रहने दीजिए, इसके लिए तो मैं ही काफी हूँ ओ, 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 नहीं, ओ, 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 ओ ओ, गुरू, मर गया तेरा छेला अब तेरी बारी ए, महादेव, ए, भोले नात, मैं आज उस शस्त्र का आवाहन करता हूँ जो आपने मुझे वर्दान में दिया था आज अगर ये दुष्ट बच गया, तो इस संसार में कोई नहीं बचेगा हर हर महादेव मुझे मारने के लिए ऐसा कौन सा हत्यार मंगा रहा है गुरू, जरा मैं भी तो देखूं, मंगा ले, मंगा ले चल चल दिखा तेरे इस शस्त्र की शक्ति महादेव से मिले त्रिशूल से उस बोना भूत की मृत्य हो गई हर हर महादेव हर महादे त्रिशूल से रहा है महादेव जर आर दिख़त